नमस्कार दोस्तों, मैं N M Pandey, platform education centre private limited के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग एनटीपीसी सीबीटी वन की अगली कड़ी को देखते हैं। अगला सवाल एक ट्रिगो से है जो कि बेहतरीन है। क्या है क्वेश्चन देखते हैं। सेक थीटा बराबर फाइव एक्स और टेन थीटा बराबर फाइव बाई एक्स हो तो ten into x square minus one upon x square का मान क्या होगा। देखेंगे सबसे पहले चीज क्या है, आपको थ्री आइडेंटिटी ट्रिगो में पढ़नी है। सबसे पहला आइडेंटिटी जिसको हम लोग बोलते हैं sine square theta plus cos square theta बराबर वन। दूसरी आइडेंटिटी होती है sec square theta minus tan square theta बराबर वन। और तीसरा, तीसरा आइडेंटिटी आपका है cosec square theta minus cot square, cot square theta बराबर वन। इन तीनों आइडेंटिटी को यदि हम पढ़ लेंगे तो थर्टी से फोर्टी परसेंट सवाल जो है ट्रिगो का हल हो जाते हैं। अब आप ध्यान देंगे इसमें हम सेकेंड आइडेंटिटी को अगर यूज करें कि sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है, तो देखिए तो सेक थीटा बराबर अगर पांच एक्स है तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं क्या? सेक स्क्वायर थीटा बराबर ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। उसी प्रकार अगर हम बात करें टेन स्क्वायर थीटा की, तो टेन स्क्वायर थीटा बराबर twenty five divided by x square लिखा जा सकता है क्या? सेक स्क्वायर थीटा बराबर ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर और टेन स्क्वायर थीटा बराबर ट्वेंटी फाइव अपॉन एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। अब क्या है, इन दोनों को यदि हम माइनस कर दें तो आपका आ जाएगा sec square theta minus tan square theta बराबर वन। और सेक स्क्वायर थीटा के जगह पे अगर हम पच्चीस एक्स स्क्वायर रख दें minus twenty five upon x square रख दें बराबर वन, तो देखिए तो ट्वेंटी फाइव को अगर कॉमन ले लें तो x square minus one upon x square की वैल्यू आपकी वन आ जाएगी क्या? Twenty five into x square minus one upon x square की वैल्यू अगर वन आ गई तो आप कह सकते हैं कि sir x square, x square, x square, x square minus one upon x square बराबर एक बटा पच्चीस। X square minus one upon x square बराबर क्या, वन बटा पच्चीस। अब ध्यान देंगे x square plus one upon x square बराबर एक बटा पच्चीस आ गया। हमसे सवाल पूछा गया था ten into x square minus one upon x square, ten into, तो ten into x square minus one upon x square का वैल्यू अगर वन बाई ट्वेंटी फाइव रख दे, पांच दूना दस, पचास पच्चीस, यानी आंसर आपका जो आएगा two upon five is the right answer. अब देखेंगे two by five option number क्या, ऑप्शन गोज टू डी।
अगला ध्यान देंगे, सबसे पहला चीज क्या है कि ये आइडेंटिटी आपको पता होनी चाहिए। दूसरा चीज हम थोड़ा सा इसमें क्लियर कर दे आपको कि अगर मान लिया जाए कि sec theta plus tan theta बराबर x दिया हुआ हो, sec theta plus tan theta बराबर x दिया हुआ हो, उस केस में sec theta minus one upon tan, sec theta minus tan theta का जो वैल्यू होता है इसका व्युत्क्रम हो जाता है, अर्थात x sec theta plus tan theta बराबर x होगा तो sec theta minus tan theta बराबर वन बाई एक्स हो जाएगा, और sec theta minus tan theta बराबर अगर x हो तो sec theta plus tan theta का मान वन अपॉन एक्स हो जाएगा। इस नोट को आप जरूर नोट करेंगे। दूसरा चीज क्या है कि sec theta plus sec theta plus tan theta बराबर एक्स हो तो सेक थीटा का जो वैल्यू होता है, सेक थीटा का जो वैल्यू होता है x square plus one upon two x के बराबर होगा, x square plus one upon two x के बराबर होगा, और टेन थीटा का जो मान होगा, टेन थीटा का जो मान होगा x square minus one upon two x के बराबर होगा। इस चीज को भी दोनों को नोट कर लेंगे। यहां से भी सवाल आपको पूछा जा सकता है, जैसे सवाल पूछा गया sec theta plus tan theta बराबर टू है तो बताइए सेक थीटा का मान क्या होगा, सेक थीटा बराबर व्हाट. कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, sec theta plus tan theta बराबर टू है तो सेक थीटा का वैल्यू हो जाएगा टू का स्क्वायर प्लस वन बटा दो गुना दो, अर्थात ये हो जाएगा कितना, पांच बटा कितना चार is the right answer, five by four is the right answer. इस वीडियो में हम लोग इतना ही रखेंगे, आगे अगले वीडियो में देख मिलते हैं, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।